क्रिकेट का जुनून तो आपने कई लोगों में देखा होगा लेकिन दो साल के बच्चे का ऐसा क्रिकेट जुनून आपने शायद ही कहीं देखा होगा इस वीडियो में आप जिस बच्चे को देख रहे हैं ये जारखंड के बोकारो जिले का रहने वाला है नाम है जयंत कुमार उम्र सिर्फ दो साल दो महीने लेकिन क्रिकेट के लिए जुनून ऐसा कि हर कोई देख कर हैरान रह जाए ये नन्हे हाथ जब बल्ला जमीन पर पटकते हैं तो मानो एक प्रोफेशनल क्रिकेटर के जैसे और जब यही नन्हे हाथ बॉल को हिट करते हैं तो गेन बाउंडरी के पार चली जाती है फुट वर्क के तो कहने ही क्या कुल मिला कर छोटे पैकेट में बड़ा धमा का बोकारो जिले के बिर्टान गाउं में रहने वाले जैंद कुमार के पिता अमित कुमार का कहना है कि क्रिकेट के समझ तो जैंद को नौ महीने से ही आने लगी थी जब जैंद नौ महीने का था तब वह पहली बार मॉबाइल में विराट कोहली की बैटिंग देख रहा था तो उसने बैट खरीदने की जिद कर दी उसके बाद जब उसे बैट दिया गया तो वह घर के सामने ही खुले मैदान में बैटिंग करने लगा अब देखे इसके वीडियो में के इतना निखार आ रहा है किल देखेना में देखेना के जलिखेना एकर पागलन जैसा कर नें के लिए संभा साम जब भी इसको टाइम मिलता है जब मैं इसको डाइम मिल देता हूं करते हो एक दिन यह क्डैकल लेगा तो यह लोक्त को भीव्राइब यह जीत है जड़ने के लिए किर्केट है तो जीद करता है हां समान जीत करता है हाँ समान जीद करता खाना तक नहीं और के नहीं मिल रहे हैं कितने मंत की करें कितने मतंसे कीरेंग स्टर्ट कि whats मंद से इसका स्टार्टिंग जब हुआ था ना इसका दोनों पेर का पेरलेसिस जैसा था इसमें इसको डॉक्टर के यहां इलाज करवाए नीचूतपुर होस्पिटल का त्रास में इसका लगवा लगवा सर्जरी और पलस्तर हुआ 15-16 लोबार हुआ उसके उससे पहले इसके कितना परसंता होता है बेटे को इस तरह देखे परसंता तो बहुत ज्यादा होता है क्योंकि माली जी जिस तरह आप बोल रहे हैं कि काफी इसका दिकत था हां दिकत बहुत ज्यादा था दोनों पेर एकदम फिक्चर जैसा था जैनम से आपको कितना खुसी हो रहा कि इस तर भी बताया कि जब इसका जन्म हुआ तो ये दोनों पैर से लाचार था। इसका इलाज कराया गया और कई महीनों तक उसके पैर में प्लास्टर चढ़ा रहा। धीरे धीरे वह ठीक हुआ। इस दोरान भी जयन्त बॉल के पीछे जमीन में घजटते हुए चलता रहता था। वहीं जयन्त की मा जानकी देवी अपने बेटे के क्रिकेट के प्रती जुनून को देख कर काफी खुश है। उसका कहना है कि जब उसने पहली बार अपनी जुबान से कुछ बोला था तो वह बेड बॉल लेके पूरत शेल था। बेड़ Deputy रहता हुस के पीछे पीछए जसले जाते हैं। चोटा था तो बहुत प्रवलम थे सबढ़का हुआ हुआ। जैंत की मा ने ये भी बताया कि जब उसके पैर में प्लास्टर था तो वह बॉल के पीछे पीछे जमीन पर भागता रहता था मा ने भी उसकी बिमारी का हवाला दिया और कहा कि वह आगे बढ़े यही उनकी इच्छा है ये अबोध बालक खुद अपनी लडखडाती हुई जुबा से बड़े होकर विराट कोहली जैसा बनने की बातें करता है क्या बनना चाहता बता NBT Online की रिपोर